अब आपका क्वेश्चन होगा कि जब हमारे पास एक कंटिन्यूस वेरिएबल है और एक या एक से ज़्यादा कैटेगोरिकल वेरिएबल हैं, हम anova का यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर मतलब ये कि एक डिपेंडेंट है और एक या एक से ज़्यादा इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, तब हम anova को यूज़ कर रहे हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे जैसे हमने फर्टिलाइज़र को इंडिपेंडेंट तसव्वुर किया, बल्कि है, और ग्रोथ को हमने डिपेंडेंट, क्योंकि ग्रोथ डिपेंड कर रही है फर्टिलाइज़र पे, इसके लिए हमने यूज़ किया था anova. और अगर आपके पास दो या दो से ज़्यादा फर्टिलाइज़र जैसे वेरिएबल्स आ जाएं तो फिर भी anova यूज़ करते हैं, वन वे anova या टू वे anova, लेकिन आपकी ग्रोथ जो है वो कंटिन्यूअस वेरिएबल एक ही रहता है, यानी ये वाला वेरिएबल एक ही रहता है। अब अगर ये इस तरह के वेरिएबल दो हो जाएं, यानी कि दो डिपेंडेंट वेरिएबल हो जाएं, एक ग्रोथ वाला है इसके साथ ही एक और आ जाए, तो हम कौन सा टेस्ट यूज़ करेंगे? उसके लिए आप यूज़ करते हैं manova, M A N O V A, manova. मैं भी आपको दिखाता हूँ स्क्रीन पे। manova जब आप यूज़ करते हैं उसके लिए आप क्या करेंगे, ये आपके सामने ये नोटबुक मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी है सेम। manova तब यूज़ होता है, ये मल्टीवेरिएट एक्सटेंशन ऑफ anova है, यानी कि मल्टीपल वेरिएबल्स आप इसमें टेस्ट कर सकते हैं। It is use to model two or more dependent variables that are continuous with one or more categorical predictor variables. यानी कि जैसे पिछले लेक्चर के अंदर आपने देखा कि हमारे पास एक ही कंटिन्यूस वेरिएबल था, यहाँ पे टू और मोर डिपेंडेंट यानी कि टू और मोर कंटिन्यूस वेरिएबल्स को हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं। इसकी सिंपल एग्जांपल आपको मैं दिखा देता हूँ, जस्ट गो थ्रू करवाऊंगा आपको, जस्ट एक आइडिया देने के लिए। अगर कभी आपने इसको यूज़ करना हो, ये नोटबुक आपके पास अवेलेबल होगी। हमारे पास पांडास की लाइब्रेरी है, यहाँ पे हमने स्टैट्स मॉडल से एपीआई से एसएम ले लिया, स्टैट्स मॉडल को मतलब एपीआई को हमने यहाँ पे इंपोर्ट किया, फिर हमने यहाँ पे manova को इंपोर्ट किया फ्रॉम मल्टीवेरिएट statistics. ये मल्टीवेरिएट statistics के अंदर आता है, पहले हमने यूनिवेरिएट देखा, फिर बाईवेरिएट देखा, अब मल्टीवेरिएट statistics हम देख रहे हैं। सो मल्टीवेरिएट के अंदर आपके पास एग्जाम्पल डेटा है, यानी कि मैथ का ये मेथड है, फॉर एग्जाम्पल ए मेथड और बी मेथड और सी मेथड। फिर हमने देखे हैं कि इन तीनों टीचिंग मेथड की बेस पे मैथ के स्कोर और साइंस के स्कोर में क्या फ़र्क है, यानी कि मेथड ए, मेथड बी और मेथड सी में से मैथ स्कोर और साइंस स्कोर पे क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है। हमने इस डेटा को यहाँ पे किया इंपोर्ट, यानी कि इसको डेटा फ्रेम में कन्वर्ट कर लिया, और हमारा डेटा कैसा दिखता है मैं पहले आपको वो दिखा दूं। डी एफ डॉट हेड, इसको मैं यहाँ पे पीछे इसके प्रिंट लिखता हूँ ताकि आप इस डेटा को देख सकें।
तो ये आपका डेटा दिखता है। मेथड ए बी सी भी है नीचे, लेकिन मैंने हेड किया है, इस वजह से आपको कम नज़र आ रहे हैं। मैं अगर यहाँ पे हेड में दस लिख दूँ तो it would be easier for you to understand. ये देखें, ए बी और सी, ये तीन मेथड, मैथ्स के स्कोर और साइंस के स्कोर, यानी कि आपका मल्टीवेरिएट एनालिसिस ऑफ वेरिएंस यहाँ पे लगेगा, manova जिसको बोलते हैं। अब ये और ये दो डिपेंडेंट वेरिएबल हैं, यानी कि math score and science score, ये हमारे पास इंडिपेंडेंट है। हमने क्या करना है, सिंपली, सिंपली हमने क्या करना है, हम पिछले में टिल्डा के बाद दो वेरिएबल्स ऐड कर रहे थे, अब हमने इसकी लेफ्ट साइड पे दो वेरिएबल्स ऐड कर देने हैं। अगर आपको मैं पिछले वाला anova वाले नोटबुक दिखाऊं, हमने क्या किया था, यहाँ पे अगर मैं थोड़ा सा ऊपर जाऊं, यहाँ पे हमने ओ एल एस को बुला के ग्रोथ को फर्टिलाइज़र पे ऐड किया था, और जब हमारे पास टू वे anova आया, हमने क्या किया, हमने ग्रोथ के बाद यहाँ पे एडिशन करनी स्टार्ट कर दी थी वेरिएबल्स की। manova के अंदर हम math score plus science score को मेथड के ऊपर ड्रॉ करेंगे, यानी कि टिल्डा का मतलब ये होता है कि आप दो चीज़ों को इसके ऊपर ड्रॉ कर रहे हैं। टिल्डा, मैं इसको ऐसे पढ़ता हूँ कि ये दो चीज़ों को ड्रॉ करो इसके ऊपर, जो तीसरी चीज़ है। So this is how you can understand that. और आप बाद में manova के जो टेस्ट हैं उसके ऊपर, manova के ऊपर आप जो उसका वेरिएबल है उनको प्रिंट कर सकते हैं। सिंपली आप ये दो लाइनों के अंदर manova को लगा सकते हैं। जैसे मैंने इसको लगाया, मेरे पास जो रिजल्ट आए हैं these will look like this. Multivariate linear model है ये, ठीक है। ये इसका इंटरसेप्ट है, ये इसकी वैल्यू है, नंबर है, डिग्री ऑफ फ्रीडम है, डेन है, डी एफ है, degree of freedom again F value है, फिर आपके पास पी वैल्यू और एफ वैल्यू का कॉम्बिनेशन आ गया। यहाँ पे आपके पास अगेन मेथड आ रहा है और फिर ये कुछ चीज़ें आती हैं। बेसिकली इसको इंटरप्रेट करने के लिए आप सिंपली ये कर सकते हैं कि आपके पास इंटरसेप्ट और मेथड दो चीज़ें होती हैं, आपने इन दोनों की बेस पे पूरे के पूरे रिजल्ट्स को इंटरप्रेट करना होता है। और इंटरप्रिटेशन का तरीका क्या है, विल्क्स लैम्डा जो है ये वैल्यू क्लोज टू इसकी ज़ीरो होती है, अगर ये वाली वैल्यू आ जाए तो ये सिग्निफिकेंट है। तो हर टेस्ट का इंटरसेप्ट का पार्ट और मेथड का पार्ट यहाँ पे मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है कि आपने इसको कैसे इंटरप्रेट करना है। अगर आप चाहें तो इसके ऊपर टाइम लगा के इसको देख सकते हैं, और ये सेल्फ लर्निंग की बेस पे आप लर्न करेंगे। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हुआ तो हम मल्टीवेरिएट लीनियर मॉडल को और भी डिटेल में पढ़ लेंगे। But for now I will just let you know कि ऐसा भी पॉसिबल होता है कि आप दो कंटिन्यूस वेरिएबल को एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल पे ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन उसके जो रिजल्ट्स आते हैं then you have to study those results in a different manner. ठीक है जी, ये होता है MANOVA, multivariate analysis of variance. I know कि बिल्कुल शॉर्ट सा आपको समझाया गया है, लेकिन अगर आप इंटरेस्टेड हैं, सिर्फ बेसिक्स आपको बतानी है, इंटरप्रिटेशन और रिजल्ट्स अगर आप चाहेंगे एडवांस लेवल पे, then we will learn those as well.